दोस्तों नमस्ते, चैनल में आप सबका स्वागत है। फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग जो 30 November का जो एक प्रोसेस चल रहा था, 15 दिन का जो हमारा प्रोसेस चलता है, उसमें जो हम लोग 30 November का जो लास्ट प्रोसेस चल रहा था उसकी सिलेक्शन प्रोसेस करने के बाद पहला वीडियो मैं बना रहा हूँ, पार्ट वन ये बना रहा हूँ। दूसरा पार्ट आने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, प्लीज़ वेट करिएगा, क्योंकि मैं थोड़ा अपने पर्सनल कामों में थोड़ा बिजी चल रहा हूँ, तो इस कारण हो सकता है क्योंकि थोड़ा डिले हो जाए। लेकिन पहला पार्ट मैं बना रहा हूँ, जल्दी बना रहा हूँ, ताकि आप लोग जिन जिन का सिलेक्शन हो उन उनकी वीडियो बन जाए। अगर आप भी अपनी फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग करवाना चाहते हैं, जैसे कि मैं बोलता हूँ, तो सिलेक्शन प्रोसेस है। अगर आपकी कुंडली सिलेक्ट हो जाती है, पंद्रह दिन का टाइम पीरियड होता है, पंद्रह दिन के अंदर जिनकी जो जो कुंडलीज आती है उसमें से जिस जिसकी कुंडली सिलेक्ट हो जाती है मैं उनकी रीडिंग कर देता हूँ। सिलेक्टेड कुंडलीज की रीडिंग होती है, जैसे मैं पहले भी बोलता हूँ, तो पंद्रह दिसंबर का अभी नेक्स्ट टाइम पीरियड चल रहा है। अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में जो नंबर है उस पर सिर्फ व्हाट्सएप हाई व्हाट्सएप कर दीजिए, हाई लिख दीजिए, मैं आपको प्रोसेस बता दूंगा। उन प्रोसेस को अपने डिटेल्स प्रोवाइड कर दीजिएगा, जैसे date of birth, time of birth, place, नाम, जेंडर, और इसके अलावा चैनल सब्सक्राइब करके उसका स्क्रीनशॉट भेज दीजिएगा। अगर ये सब आप कर देते हैं और अपने दो सवाल, क्योंकि फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग में सिर्फ दो सवालों के जवाब देता हूँ, ओवरऑल दो सवालों के ही जवाब मिलते हैं, तो अगर आप ऐसा कर देते हैं तो आपकी भी रीडिंग प्रोवाइड कर दी जाएगी अगर आपकी कुंडली सिलेक्ट होती है तो। फिर से बोलूँगा, सिलेक्टेड कुंडली की रीडिंग होती है तो पंद्रह दिसंबर तक जिस जिसकी कुंडली आएगी उस उसकी रीडिंग हो जाएगी। अब बात कर लेते हैं इस बार जो कुंडली आई है उन लोगों की रीडिंग कर लेते हैं। पहली कुंडली जो है वो गौरी जी का है। गौरी जी आपका लास्ट का जो नंबर है मोबाइल का वो सिक्स नाइन थ्री है। आपके दो सवाल थे कि सिविल सर्विसेज या स्टेट कमीशन सर्विसेज में आपकी आ, आपका आपका कैसा रहेगा, कर पाएंगी कि नहीं कर पाएंगी, क्लियर। और दूसरा फाइनेंशियल स्टेटस कैसा रहेगा, फ्यूचर का फाइनेंशियल स्टेटस कंडीशन कैसा रहेगा। आ, गौरी जी अभी आपकी जो महादशा चल रही है वो गुरु की चल रही है, वो टू थाउजेंड थर्टी नाइन तक चलेगी, दो हज़ार उनहत्तर मतलब थ्री नाइन, उसको इंग्लिश में मैं हिंदी में नहीं बोल पा रहा हूँ, तो ट्वेंटी थर्टी नाइन तक आपकी महादशा गुरु की चलेगी, जो कि बेहतर है। लेकिन यहाँ पे कहीं ना कहीं आपको अपने हेल्थ से रिलेटेड प्रॉब्लम्स की वजह से हो सकता है आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आपको कोई प्रॉब्लम आए। तो मैं यही बोलूँगा जी कि शनि की आपकी अंतर्दशा चल रही है दो हज़ार सत्ताईस तक, इस टाइम पीरियड में बहुत अच्छा टाइम पीरियड है। अगर आप आ, सिविल सर्विसेज या स्टेट्स कमीशन के लिए एग्जाम देना चाहती हैं तो उसके लिए आपके लिए बेहतर समय है। आप गवर्नमेंट जॉब के लिए अभी ट्राई कर सकती हैं। यहाँ पर शनि काफ़ी अच्छा आपको बेनिफिट देने के पोजीशन में है, गुरु के साथ बैठा है, लगन के साथ बैठा है, तो कहीं ना कहीं आपको ये बेनिफिट ज़रूर प्रोवाइड करेगा। लेकिन बहरहाल यहाँ पे आपको अपने हेल्थ के ऊपर कंसर्न रखना पड़ेगा, अपने हेल्थ को लेकर ध्यान रखना पड़ेगा। कहीं ना कहीं सिक्स्थ हाउस के आ, में गुरु बैठने के कारण, क्योंकि आपकी कुंडली में सिक्स्थ हाउस में गुरु बैठा हुआ है और शनि भी छठे घर में बैठा है, कॉम्पिटिटिव के हाउस में बैठे हुए हैं दोनों के दोनों, तो सिविल सर्विसेज या कोई भी गवर्नमेंट जॉब के लिए अच्छा रहेगा। लेकिन यहाँ पे गुरु छठे घर में बैठने के कारण कहीं ना कहीं आपके हेल्थ में प्रॉब्लम देने के कारक हो सकते हैं, क्योंकि ये लगन के मालिक हैं। आप सेजिटेरियस हैं तो इस लगन के मालिक गुरु है और छठे घर में शुक्र के घर में बैठे हुए हैं, तो इस कारणवश यहाँ पे कहीं पे कहीं ना कहीं हेल्थ के इश्यूज जरूर देंगे, क्योंकि शुक्र के घर में गुरु अच्छा रिजल्ट नहीं देते और साथ में शनि बैठे हुए हैं। हालांकि शनि यहाँ पे ज़्यादा नेगेटिव प्रोवाइड इफेक्ट्स प्रोवाइड नहीं करेंगे, लेकिन यहाँ पे हेल्थ हेल्थ के इशूज़ कहीं ना कहीं जरूर क्रिएट करेंगे शनि और गुरु यहाँ पे। तो उसके लिए अगेन अगर आपको अगर अपने सिविल सर्विसेज क्लियर करने हैं तो आपको अपने हेल्थ को लेकर ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा और कॉन्सेंट्रेशन करना पड़ेगा। बहरहाल ये था टाइम पीरियड। इसके बाद बुध बुध की महादशा लगेगी, उस टाइम पीरियड में आपके शादी होने के चांसेस भी हो सकते हैं और साइमल्टेनियसली ये भी पॉसिबिलिटी है कि आप बिजनेस कम जॉब में चली जाए। तो अगर आप पूछ रहे हैं फाइनेंशियल कंडीशन कब अच्छा होगा, तो फाइनेंशियल कंडीशन आप तब अच्छा होगा जब आप अपने फादर के किसी बिजनेस में या अपने फैमिली बिजनेस में या पति के किसी बिजनेस में या पति के साथ कोई भी काम करेंगी तो उसमें आपके फाइनेंशियल कंडीशन अच्छे होंगे जब आप शादी करेंगी तो। लेकिन शादी में कुछ कॉम्प्लिकेशंस है, उसके रिगार्डिंग अगर आप जब बात करेंगे, अगर कभी बात करते हैं तो उसके रिगार्डिंग मैं बता सकता हूँ। हालांकि फाइनेंशियल कंडीशन आपके अच्छे होंगे, गुरु की दशा में आपकी फाइनेंशियल कंडीशन अच्छे होने चाहिए। जब भी शुक्र की अंतर्दशा लगेगी तब भी आपकी फाइनेंशियल कंडीशन अच्छे होंगे। शादी करेंगी तो बेहतर रहेगा, या पिता के साथ कोई बिजनेस करेंगी या हाँ पिता के साथ अगर आप कोई भी बिजनेस करेंगी तो उसमें भी अच्छा रहेगा। और कहीं ना कहीं सडन गेन अभी के अभी के लिए मैं ये बोल सकता हूँ जी, कहीं ना कहीं फिक्स एसेट्स में आपको कहीं ना कहीं फिक्स एसेट अगर आप बनाती हैं तो बाहर बनाएंगी, बर्थ प्लेस से अगर दूर रह के आप कुछ भी करती हैं तो उसके लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि बर्थ प्लेस से दूर आपके फिक्स एसेट या बर्थ प्लेस से दूर आपका काम, अगर फादर का भी कोई बिजनेस है या कोई भी बिजनेस आप उनके साथ बिजनेस कर रही हैं तो उसमें आपको बर्थ प्लेस से दूर कोई मतलब कम्युनिकेशन या किसी चीज़ से काम करती हैं तो अच्छा रहेगा। यहाँ पे दो चीज़ें दिखाता है जो कि सिविल सर्विसेज और गवर्नमेंट जॉब के अगर आप कर लेती हैं, सक्सेसफुल हो जाती हैं तो तो बेहतर है। लेकिन साइमल्टेनियसली यहाँ पे ये दिखाता है कि आप ऐसा काम करेंगे तो जॉब कम बिजनेस होगा। तो कोई भी कंसल्टेंसी का कंसल्टेशन का काम आप कर सकती हैं, कुछ भी काम हो सकता है वो, तो वो देख के आप कर सकती हैं। अब उसके रिगार्डिंग आपने पूछा नहीं तो मैं बताऊंगा नहीं। तो ये बहरहाल ये था गौरी जी आपकी कुंडली का रिएक्शन, आपकी कुंडली के रीडिंग। इसके बाद आ जाते हैं धीरज जी की कुंडली पे। धीरज जी आपका जो मोबाइल नंबर है डबल सिक्स सेवन है, लास्ट में तीन तीन डिजिट है जो वो है डबल सिक्स सेवन। और आपने जो मुझसे पूछा है फाइनेंशियल सक्सेस कब मिलेगा और मैरिज के चांसेस कब है। देखिए आप मांगलिक है, ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। तो शादी आप करेंगे तो मांगलिक से ही करिएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब बात कर लेते हैं फाइनेंशियल सक्सेस। तो फाइनेंशियल सक्सेस जो आपको मिलेगी वो आप देखेंगे तो आप भी सेजिटेरियस हैं, आपका लगन भी सेजिटेरियस है शायद पीछे, हाँ जी। तो गौरी जी का भी जो लगन था वो सैजिटेरियस था और आपका लगन भी सैजिटेरियस है। यहाँ पे जो अगर बात किया जाए सैजिटेरियस मतलब नौ नंबर आपकी कुंडली पे लिखा है लगन का और गुरु आपके यहाँ पे ओनर हो जाते हैं। गुरु आपके जो बैठे हुए हैं पंचम स्थान में बैठे हुए हैं, आय के स्थान पे बैठे हुए हैं, लक के स्थान पे, एजुकेशन के स्थान पे बैठे हुए हैं और साथ में यहाँ पे भी शनि की दृष्टि, शनि के साथ बैठे हुए हैं। तो शनि के साथ में बैठने के कारण यहाँ पे गुरु और शनि का अच्छा योग बन जाता है, अच्छा एजुकेशन रिलेटेड काम आपका बन जाता है। अब आप पूछ रहे हैं कि फाइनेंशियल सक्सेस कब मिलेगा। फाइनेंशियल सक्सेस आपकी जो महादशा भी चल रही है वो गुरु की चल रही है, माफ़ कीजिएगा, आपकी जो महादशा चल रही है वो राहु की चल रही है। राहु आपके अष्टम घर में बैठा हुआ है और अष्टम घर में राहु बैठ के यहाँ पे कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कॉम्प्लिकेशन जरूर क्रिएट करता है। कॉम्प्लिकेशन इस तरह की क्रिएट करता है जी कि इंसान टेढ़े दिमाग से काम करना शुरू कर देता है। तो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये रहेगा, अगर आप कोई भी टेढ़ा काम करते हैं तो उसको सोच समझ के करिएगा, सही नुकसान अपना फ़ायदा सिर्फ देख के मत करिएगा, बुरा मत मानिएगा। लेकिन राहु की महादशा में इंसान थोड़े टेढ़े काम ज़रूर करता है, साम दाम दंड भेद को देख के ही, मतलब कुछ भी करके वो अपने प्रॉफिट को देखता है। मेरा एडवाइजरी ये रहेगा जी कि लॉजिक के साथ अपने प्रॉफिट पे ध्यान दीजिएगा। अगर कहीं पे ना कहीं अगर आप कहीं पे भी कुछ भी प्रॉब्लम आपकी लाइफ में आती है तो उस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए सीधा ही कोई टेढ़ा रास्ता मत अपनाइएगा। पहले सोचिएगा जी कि क्या मैं सीधे रास्ते से काम कर सकता हूँ क्या। अगर वो सीधा रास्ता काम नहीं होता तब मजबूरी में आके आप टेढ़े रास्ते लगाइएगा। अपनी बातें सीक्रेट रखिएगा, कुछ भी रखिएगा, अपनी बातें सीक्रेट। अपनी बातें सीक्रेट मतलब क्या, जो भी आप काम करते हैं उसको ज़्यादा किसी के साथ डिस्कस मत करिए, क्योंकि राहु की महादशा में अगर आप ज़्यादा डिस्कशन करेंगे तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। हालांकि यहाँ पे राहु अष्टमेश होके बैठे हुए हैं और अष्टमेश का मालिक जो मून है, चंद्रमा है, वो खुद लगन में जाके बैठ गया है, तो थोड़ा सा हेल्थ को लेके भी ध्यान पे रखिएगा। हालांकि यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा दिक्कत नहीं है, बट मेरा एडवाइजरी यही रहेगा जी कि कोई भी काम करते हैं तो उसको ध्यान में सही गलत का सोच के, मजबूरी में ही जो डिसीजन, अगर कोई टेढ़ा रास्ता ले रहे हैं तो वो मजबूरी में ही लीजिएगा, तुरंत मत लीजिएगा। अब बहरहाल रहते हैं कि फाइनेंशियल सक्सेस, शादी के बाद आपके फाइनेंशियल ज़्यादा, फाइनेंस ज़्यादा अच्छे होंगे। आपकी शादी अगर हो जाती है तो आपके अच्छा फाइनेंसेस ज़्यादा अच्छे होंगे और जब आपके बच्चे होंगे उसके बाद आपके फाइनेंस और भी बेहतर होंगे। गुरु की महादा, गुरु की, गुरु के पंचम स्थान में बैठने के कारण और शनि के पंचम स्थान में बैठने के, क्योंकि पंचम स्थान में मंगल के घर में शनि बैठे हुए हैं, लेकिन इस घर में पंचम स्थान में शनि कारक मतलब बुरा नहीं असर देंगे, अच्छा असर देंगे। तो सेकेंड हाउस आपका घर, बाड़ी, घर, बंगला, सब कुछ अगर आप फिक्स एसेट कुछ बनाना चाहते हैं तो वो सब आप सेकंड हाउस का बेनिफिट आप तभी ले सकते हैं जब आपका आपके घर में कोई बच्चा हो या कोई आपके बेनिफिट मिले। अगर आपकी शादी हो तो उससे आपको अच्छा बेनिफिट मिलेगा। हालांकि यहाँ पे बच्चे हो मतलब वो बात अलग है कि बच्चा कब होगा, कैसे होगा, किस तरीके से होगा। मांगलिक है आप, मांगलिक मंगल का शादी करने से पहले अपनी मांग, मांगलिक जो चीज़ें हैं उनको ज़रा सा देख के करिएगा, उससे पहले।